हेलो जी, तो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज एक नया ड्रामा जिसका नाम है Fangs of Fortune. तो Fangs of Fortune का एपिसोड वन स्टार्ट करते हैं और हम देखते हैं कि ढेर सारी बारिश हो रही होती है तियानयू शहर में और यहाँ पे एक रेस्टोरेंट का मालिक होता है जो रेस्टोरेंट से बाहर देखते हुए कह रहा होता है कि ये बारिश आ गई, इसका मतलब आज भी ये दुकान नहीं चलने वाला। वो जाकर भगवान के फोटो के सामने प्रार्थना करता है कि स्वर्ग के देवता कृपया हम पर रहम करें। हम देखते हैं कि मुंह ढके हुए यहाँ पे एक महिला बैठी होती है और ये दुकान का जो मालिक होता है वो देवता से प्रार्थना कर रहा था। तभी यहाँ पे एक महिला आती है और वो कहती है कृपया हमारे लिए एक कप नूडल्स लेकर आए। वो जो दुकान का मालिक होता है वो एक कप नूडल्स लेने के लिए जाता है और नूडल्स लेकर आता है और कहता है कि आप लोग इसे इंजॉय कीजिए। हम देखते हैं कि ये जो महिला आई होती है ये दूसरी वाली महिला से दिखाकर पूछती है क्या आप बता सकते हैं कि इस बोतल पर नमक लिखा हुआ है या चीनी। तो वो जो महिला होती है वो बताती है कि जी हाँ, इस पे नमक लिखा हुआ है। सीन कट होता है और हमें दिखाया जाता है एक छाते वाले व्यक्ति को जो कि जाता है राक्षस पकड़ने वाले ब्यूरो के बाहर और उनसे जाकर कहता है कि कृपया आप अंदर जाके बता दीजिए कि श्री झुओ यीचेंग से मैं मिलने के लिए आया हूँ। तो वो व्यक्ति कहता है श्री झुओ यीचेंग से आप मिलना चाहते हैं, क्या आपके पास कोई अपॉइंटमेंट है? तो ये व्यक्ति कहता है कि नहीं, मेरे पास कोई अपॉइंटमेंट नहीं है, लेकिन आप उनसे बोलिए कि मैं उनसे मिलना चाहता हूँ। तो वो जो बाहर व्यक्ति खड़ा होता है वो कहता है कि लेकिन आपको पता है श्री झुओ यीचेंग है वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हैं और उनको सभी लोग पहचानते हैं, तो उनसे मिलने के लिए तो सभी लोग आतुर रहते हैं, लेकिन आपके पास अपॉइंटमेंट नहीं है तो आप कैसे मिल सकते हैं? तो ये जो व्यक्ति होता है वो बताता है क्योंकि मैं कोई व्यक्ति नहीं हूँ, कोई आदमी नहीं हूँ, मेरा नाम झू यान है और मैं वही राक्षस हूँ जिसको मिस्टर झुओ यीचेंग बहुत सालों से पकड़ना चाहते हैं, तो उनसे जाकर कहिए कि आज मैं उनसे मिलने के लिए आया हूँ। ये जो आदमी होता है वो बहुत ही ज़्यादा डर जाता है ये चीज़ सुनकर और उसकी आंखें लाल लाल आंखें देखकर और वहाँ से डरते हुए भाग जाता है। झू यान जो होता है वो अपने शक्तियों का इस्तेमाल करता है और उस ब्यूरो के लगे हुए बोर्ड को सीधा करता है। दूसरी तरफ हम उस महिला को देखते हैं, वो महिला जो होती है वो उससे कहती है कि वैसे काफ़ी खूबसूरत है आप देखने में, तो आपने ये पर्दा क्यों लगाया हुआ है? तो वो महिला जो होती है वो कहती है कि बाहर बहुत धूप है ना, इसलिए पर्दा लगाया है ताकि मेरी सुंदरता ढल ना जाए, मतलब मैं काली हो जाऊंगी धूप से तो कोई पाउडर भी मुझे गोरा नहीं कर पाएगा। तो वो महिला बोलती है कि अच्छा ठीक है, तो फिर मुझे चॉपस्टिक की एक जोड़ी दे। तो वो चॉपस्टिक उठाती है, मतलब वो तीन उठाती है और उसे दे रही होती है। तो हम देखते हैं वो जो महिला होती है ना उससे हाथापाई करने लगती है, अचानक से वो चॉपस्टिक छीन रही होती है, मतलब दोनों एक दूसरे के साथ हाथापाई करने लगते हैं। हाथापाई करने के बाद जो महिला होती है वो टोपी वाली महिला से कहती है वैसे तुम देखने में काफ़ी खूबसूरत हो लेकिन तुम झूठ बोलती हो। तो जो टोपी वाली महिला होती है वो कहती है कि झूठ तो पहले आपने मुझसे बोला था क्योंकि आपके बालों में कमल है, कलम है और आप कहती है कि आप पढ़ लिख नहीं पाती और मुझसे पूछ रही थी कि नमक लिखा है या चीनी। वो कहती है कि हाँ माना मैंने झूठ बोला, लेकिन आपसे, क्योंकि मुझे पता है आप मेरे से बेहतर झूठी हैं। हम देखते हैं तो दूसरी महिला होती है वो उसके ऊपर कोई पाउडर छिड़क देती है तो टोपी वाली महिला कहती है ये क्या था।
तो वो पहली महिला बताती है कि दरअसल ये ना एक पाउडर था जो राक्षसों को पकड़ने में उपयोग में लाया जाता है और जो राक्षस होते हैं ना वो सच बोलने लगते हैं, झूठ नहीं बोल पाते। इसके बाद से देखते हैं टोपी वाली महिला जो होती है वो वहाँ पे तुरंत ही बेहोश हो जाती है और सीन कट होता है, हमें झुयान के पास ले जाया जाता है।
झुयान जो होता है एक बड़े से गेट से एंट्री लेता है और एंट्री करते करते वो गिनते हुए गिनते जा रहा होता है कि एक, दो और तीन। जैसे अपनी गिनती तीन पर खत्म करता है, हम देखते हैं एक व्यक्ति उसके ऊपर अपने तलवार से हमला कर देता है। झुयान जो होता है उससे अपने, उस तलवार से अपने आप को बचाता है और कहते हैं कि अच्छा ये बियांगी कबीले का क्लाउड लाइट तलवार है, है ना। तो आपको क्या लगता है श्री झुओ यीचेंग, आप इस तलवार के द्वारा मुझे मार सकते हैं? झुओ यीचेंग कहता है कि तुम एक बेकार से दाना, मतलब दाना हो जिसका शिकार करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है और मैं तुम्हारा आज शिकार करके ही रहूँगा। तो यहाँ पे जो झुयान होता है वो कहता है कि दानव शिकार का आपका जो ब्यूरो है ये इतने सालों से बंद था और आठ सालों के बाद अब जाके उसको आपने रीओपन किया है। मैं तो बस आपके साथ मिलकर शराब पीना चाहता था, आपको बधाई देना चाहता था और आप मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हैं। क्या आपको लगता है कि बिंगी कबीले के क्लाउड लाइट तलवार से आप मेरा खात्मा कर सकते हैं? जिसके बाद से हम देखते हैं झुयान जो होता है वो उसका जादू उसी के ऊपर उप-, उपयोग करता है और उसका तलवार और साथ में बहुत सारी चीज़ें उसके तरफ ही फेंक देता है, मतलब उसके ऊपर हमला कर देता है। श्री झुओ यीचेंग जो होता है वो अपने आप को उस तलवार से बचाता है, प्रोटेक्ट करता है और फिर से क्या करता है, अपनी तलवार के साथ उसके ऊपर यानी झुयान के ऊपर हमला करता है। वो झुयान के ऊपर हमला करता है और झुयान के सीने में तलवार घोंप देता है। हम देखते हैं इसी पर एक व्यक्ति आता है और वो आकर इन्हें रोक लेता है, कहता है कि श्री झुओ यीचेंग आप रुक जाइए, आप इन्हें मत मारिए, झुयान को छोड़ दीजिए। झुओ यीचेंग जो होता है वो कहता है कि मैं इसे नहीं छोड़ूंगा क्योंकि ये एक दानव है और इसका शिकार करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। वो जो व्यक्ति होता है वो कहता है कि देखिए ये कोई दानव नहीं है बल्कि यह एक बानर है। तो यहाँ पे जो झुयान होता है वो कहता है कि आपने सही कहा, मैं एक बानर हूँ। यहाँ पे वो जो व्यक्ति होता है वो बताता है कि इस लेटर में सब कुछ प्रदर्शित, आप इस लेटर को देख सकते हैं, आप कृपया इसे अभी इस समय छोड़ दें। झुयान जो होता है वो कहता है कि हाँ, और वैसे भी आप लोगों में इतना ज़्यादा ताकत नहीं है कि आप लोग मुझे इस तलवार के द्वारा मार सके, क्योंकि मुझे मारने के लिए आप लोग के पास बहुत ज़्यादा शक्तियाँ होनी चाहिए।
हम देखते हैं इन दोनों लड़कियों को जहाँ की जहाँ पे एक लड़की ने उस खूबसूरत सी लड़की को अब कैद कर लिया होता है। तो वो खूबसूरत सी लड़की जो होती है वो कहती है कि वैसे एक बात बताओ, क्या तुम चेंगवू कैप से हो? तो वो बताती है कि नहीं, मैं चेंगवू कैप से नहीं हूँ, मेरा नाम जी वेन जी आयो है और तुम्हें पता है मैं तुम्हें कैद करने के लिए क्यों आई हूँ? तो यहाँ पे वो लड़की कहती है कि हाँ बताओ क्यों? तो कहती है कि तुम बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हो, तुम एक राक्षसी हो, तुमने पता है क्या किया है, तुम्हारी वजह से कुछ लोगों की जान चली गई है। तो वो बताती है कि तुम एक बार श्री झांग के पास एक व्यापारी बन के गई थी और चावलों के बदले में दस टन सोने का घपला किया था, दस टन सोना तुमने ले लिया था, जिसके बाद से तुम मिस्टर वांग से मिली और उनसे प्यार का नाटक किया और उन्हें अपने प्यार के जाल में फंसा कर निकल गई। उसके बाद से तुम्हें क्या क्या हुआ पता है? श्री झांग की वाइफ को लगा कि उन्होंने दस टन सोने यानी बहुत सारा सोना और पैसा किसी दूसरी महिला पर खर्च किया, यानी उनका किसी दूसरी महिला से संबंध चल रहा है, और उन्होंने चेंग्यू कैप में जो है रिपोर्ट लिखा दी कि हाँ
ऐसा ऐसा हो रहा है, ये किसी दूसरी महिला के साथ फंसे हुए हैं। साथ में मिस्टर वांग के साथ तुम्हें पता है क्या हुआ, मिस्टर वांग जो है वो तो पूरी तरीके से पागल जैसे हो गए हैं कि वो बार बार तुम्हें ढूंढ रहे हैं कि आखिर वो लड़की कहाँ चली गई, वो लड़की कहाँ चली गई, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ वगैरह वगैरह। यहाँ पे जो महिला होती है वो बताती है कि आपको पता है वो मतलब ऐसा मैंने कोई गलती नहीं की है। श्री झांग जो है ना वो बहुत सारे लोगों से बुरी तरीके से, बहुत सारे लोगों से गलत तरीके से पैसे वैसे का इस्तेमाल करते थे, पैसे वैसे लेते थे वगैरह वगैरह, तो मैंने उनसे बस वो पैसे लेकर गरीबों में बांट दिया। और तो वो कहती है कि अच्छा चलो ये तो अच्छा किया, फिर वांग का क्या? तो वो बताती है अगर मैं झूठ बोलूँ ना तो बिजली मेरे ऊपर ही गिर जाए। वांग जो है ना वो मतलब वैश्यालय में एक महिला थी जो बहुत ही ज़्यादा अमीर घर की लड़की थी, उससे प्यार व्यार का नाटक करते थे, बहुत सारे लोगों में उनकी बातें होती थी और मेरे लिए उन्होंने उस लड़की को छोड़ दिया। तो यहाँ पे जो महिला होती है वेन जी आई यह क्या करती है, अपना छाता हटा लेती है। वो कहती है आपने ये क्या किया? वो कहती है कि अब देखते हैं ईश्वर क्या फैसला करता है, मतलब तुम्हारे ऊपर बिजली गिरती है या नहीं। तो यहाँ पे ये जो महिला होती है वो कहती है कि मैं सच बता रही हूँ दीदी, मैंने कोई भी गलती नहीं की है। तो यहाँ पे जो जी आई ओ होती है वो कहती है कि हाँ मुझे पता है कि तुमने इतनी भी बड़ी गलती नहीं की है, तो तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें ले चलूंगी और वहाँ पे चल के तुम्हारे दोस्त वगैरह सामने रखे जाएंगे, जिसके बाद से तुम्हें आज़ाद कर दिया जाएगा, तुम आज़ादी से ढूंढ, घूम सकती हो। हम देखते हैं वो जो लड़की होती है ना वो डर जाती है आगे कुछ देखकर। तो जी आई ओ होती है वो कहती है कि क्या हुआ, तो वो बताती है कि आगे देखिए चोंगवू, चोंगवू कैंप के कुछ लोग आए हुए हैं, जिसके बाद से हमें दिखाया जाता है
वहाँ एक व्यक्ति आता है और वो बताता है कि मैं चेंगू कैंप का आदमी हूँ और मैं इस राक्षसी को पकड़ने के लिए मौत की सज़ा देने के लिए आया हूँ। तो यहाँ पे जो वेन जी आयो होती है वो कहती है कि मैं आपकी पूर्व लेखपाल हूँ और मेरे पास पूरा अधिकार है कि मैं इस जानवर, मैंने इस राक्षस को पकड़ा है तो मैं इसे लेकर जाऊँ श्री झुओ, झुओ जियंग, जियंग इचेंग के पास और इसने जो गलती की है उसके लिए वैसी सज़ा दी जाए और ये मौत की अधिकारी नहीं है क्योंकि इसने इतनी बड़ी भी गलती नहीं की है। तो यहाँ पे ये जो आदमी होता है वो बताता है, कहता है कि वेन जियायो मुझे पता है कि आठ साल पहले आपका किसी राक्षस ने जान बचाया था, इसीलिए आप राक्षसों के लिए अच्छा हृदय रखती हैं, मतलब बोला जाए तो आपका हृदय नरम है राक्षसों के तरफ से। लेकिन आठ साल पहले आपको याद है झूयान जो था वो इतना ज़्यादा आक्रमण, आक्रामक था कि वोचुंग कैंप को और ब्यूरो को पूरी तरीके से नष्ट कर दिया गया था, मतलब उसने नष्ट कर दिया था। और अब अगर वो वापस आता है तो आप उसे जिंदा कर देंगे, क्या आप उसके लिए भी अपने हृदय में यही भावनाएं रखेंगे? वेन जी आयो कहती है कि ये वैसी बात नहीं है क्योंकि ये महि-, इस महिला ने कोई भी ऐसी गलती नहीं की है। हाँ इसने सिर्फ झूठ बोला है, छोटे मोटे झूठ बोले हैं, और जहाँ भी ये झूठ बोलती है ना, जहाँ पे ज़रूरत होती है वहीं पे झूठ बोलती है, जैसे कि ये लोगों की सिर्फ मदद ही करती है। यहाँ पे वो जो आदमी होता है वो बिल्कुल भी तैयार नहीं होता इसकी बात मानने के लिए। अगले ही सीन में हम देखते हैं
झुयान जो होता है वो कहता है कि श्री झुओ इचेंग मुझे लगता है कि आपको मुझे छोड़ देना चाहिए क्योंकि आप मुझे मार नहीं सकते। झुओ इचेंग कहता है कि अगर मिस्टर फैंग ने अभी नहीं रोका होता तो मैं तुम्हें अभी जान से मार देता। झुयान कहता है कि ये तुम्हारी हिम्मत नहीं है, मतलब तुम मुझे नहीं मार सकते हो। उस तलवार पे अपने उंगलियों से इशारे करता है जिससे तलवार का रंग पूरी तरीके से लाल होता है। और झुयान जो होता है वो कहता है कि आपको पता है मेरे मरने के साथ साथ इस दरवाजे के पीछे छुपे हुए सात सैनिक, खंभों के पास छुपे हुए पांच सैनिक, बाकी जो आसपास में तीन चार सैनिक है, मतलब सबके नाम बताने लगता है गिन गिन कर, कहता है कि वो सभी मारे जाएंगे, सबका दिल फट जाएगा, बिल्कुल ऐसे। और ऐसा करके जो झुयान होता है वो अपनी उंगलियों को टेढ़ा करता है।
जैसे झूयान अपनी उंगलियों को टेढ़ा करता है, वहां पे एक खड़ा सैनिक तुरंत वहीं पे दिल के दर्द से मर जाता है। दूसरी सीन में हम उस आदमी को देखते हैं, वो कहता है वेन जियायो से कि मुझे लगता है कि आपको इस राक्षसी को छोड़ देना चाहिए, इस राक्षसी को मौत की सजा दी जाएगी। यहाँ पे वेन जियायो जो होती है वो कहती है कि बिल्कुल नहीं, मैं इसे मरने नहीं दूंगी और अगर तुम्हारे में हिम्मत है तो आगे बढ़ो, और अपना तलवार सामने निकाल लेती है। बहुत सारे लोग उन्हें घेर लेते हैं। अचानक से जियायो के सीने में दर्द होने लगता है। वो जो राक्षसी होती है वो कहती है कि क्या हुआ बहन, आपके सीने में दर्द हो रहा है, क्या आप कोई अभिनय कर रही हैं, नाटक कर रही हैं? वो कहती है मैं नाटक नाटक नहीं कर रही हूँ, मुझे बहुत दर्द हो रहा है। तुरंत उसके हाथों को खोल देती है और कहती है कि बस जल्दी से भाग जाओ यहाँ से। जिसके बाद से हम देखते हैं कि वो जो राक्षसी होती है वो उठ के भागने लगती है और वो जो आदमी होता है वो अपना तीर धनुष निकाल लेता है और तान देता है। ये तलवार लेकर आदमी आगे बढ़ता है राक्षसी को मारने के लिए। राक्षसी तो भाग जाती है लेकिन जियायो के गले पे लग जाता है और वो चिल्ला रही होती है कि बस तुम भाग जाओ, जल्दी भाग जाओ, बचो। हम देखते हैं उस राक्षसी को ये लोग क्या करते हैं, तीर से मार देते हैं और वो राक्षसी तुरंत वहीं पे गिर जाती है, मतलब उसके पीठ पे तीर लग जाता है और वह वहीं पे गिर जाती है। और ये आदमी जो होता है वो खुश हो जाता है कि चलो फाइनली मैंने राक्षसी को मार दिया। जियायो जो होती है वो उसके पास जाती है वेन जियायो और कहती है कि
मुझे माफ़ कर देना छोटी राक्षसी, ये सब मेरी ही गलती थी, मेरे ही कारण हुआ, अगर मैंने तुम्हें ना पकड़ा होता तो ऐसा नहीं होता। वो राक्षसी जो होती है वो कहती है कि नहीं बहन, ऐसी बात नहीं है और मुझे माफ़ कर देना और तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया मेरा साथ देने के लिए आखिरी दम तक। जिसके बाद से हम देखते हैं कि वो जो छोटी राक्षसी होती है वो अपना दम तोड़ देती है, आंखें बंद कर लेती है और अचानक से वहाँ से गायब हो जाती है। उसके गायब होते ही वहाँ पे एक छोटा सा पत्थर आ जाता है और बहुत ही ज़्यादा रोना धोना होता है, मतलब हमारी जो हीरोइन है वेन जियायो वो रो रही होती है।
अगले ही सीन में हम झूयान को देखते हैं और झूयान गिन रहा होता है तीन दो एक, मतलब अगर तुमने मुझे नहीं छोड़ा तो मैं एक एक कर सभी सैनिकों को मार दूंगा। झू झुओ ईचेंग जो होता है वो उसे छोड़ देता है, मतलब अपनी तलवार हटा लेता है और कहता है कि तुम चिंता मत करो राक्षस, मतलब झूयान, देख लेना एक ना एक दिन ऐसा जरूर आएगा जिस दिन मैं तुम्हें इसी तलवार से तुम्हारा खात्मा करूंगा, यही तलवार तुम्हारे सीने में लाकर उतार दूंगा, क्लाउड लाइट तलवार से ही मैं तुम्हारा खात्मा कर दूंगा, तुम्हें मार डालूंगा। तो यहाँ पे झूयान जो होता है वो कहता है कि अच्छा कैसे, इस तलवार से, ऐसे, और उस तलवार को लेकर अपने सीने में घोंप लेता है। उस तलवार को घोंपते ही हम देखते हैं उसके मुंह से खून निकलने लगता है और फिर वो उस तलवार को बाहर निकालता है और अपने घाव को हील कर लेता है। हम देखते हैं कि यहाँ पे जो झुओ ईचेंग होता है वो देखकर स्तब्ध रह जाता है कि इस तलवार से भी इसे कुछ नहीं हुआ। झूयान कहता है कि तुम्हारी शक्तियां मुझे मारने के लिए काफी नहीं है और कहता है कि तुमने इस ब्यूरो को चालू करने के लिए, इस ब्यूरो को मतलब जो दानव शिकार ब्यूरो है उसे स्टार्ट करने के लिए मंत्री जी से प्रार्थना की थी और मंत्री जी इस ब्यूरो को स्टार्ट करने के लिए मान गए, लेकिन किंग जियान अभी तक माने नहीं है। वैसे मैं आज तुम्हें यहाँ पे एक तोहफा देने के लिए आया हूँ। तो मिस्टर फैंग होते हैं वो कहते हैं कि अच्छा कैसा तोहफा? तो वो बताता है कि मैं चाहता हूँ कि तुम झूयान जैसे राक्षस को यानी मुझे अभी के अभी कैद कर लो, क्या तुम इस बात से संतुष्ट हो? झुओ ईचेंग कहता है कि नहीं, मैं इस बात से संतुष्ट नहीं हूँ। तो झूयान राक्षस जो होता है वो कहता है कि अच्छा तुम संतुष्ट नहीं हो, तुम तुम्हें पता है तुम बहुत लालची हो। तो वैसे देखा जाए तो यहाँ पे जो झुओ ईचेंग होता है वो कहता है कि देखा जाए तो मैं तो तुम्हें बस जान से मारना चाहता हूँ, एक ना एक दिन ऐसा जरूर आएगा जिस दिन मैं तुम्हें जान से मार डालूंगा। झूयान जो होता है वो कहता है कि चलो एक ना एक दिन जिस दिन आएगा उस दिन आएगा, लेकिन खैर आज तुम मुझे कैद करके संतुष्ट होना। हमें दिखाया जाता है कि जो झूयान है वो कैद खाने में है, अपने आप को मतलब हथकड़ी वथकड़ी पहने हुए।
जब वो वहां से झुओ ईचेंग जाने लगता है तो झुयान कहता है कि उम्मीद है तुम अपना वादा जरूर निभाओगे।
सीन कट होता है और हमें दिखाया जाता है वेन जियायो को। वेन जियायो जो होती है अंदर आती है, वहीं पे एक व्यक्ति होता है जो कि बहुत डरा हुआ होता है। वेन जियायो को देखकर पूछता है तुम ठीक तो हो ना? वो कहते हैं कि हाँ मैं ठीक हूँ। और तुम्हारा चेहरा पीला क्यों पड़ा हुआ है, मतलब इतने डरे हुए क्यों हो? वो कहता है कि क्योंकि आज दानव शिकार ब्यूरो में एक राक्षस को पकड़ा गया। वो कहती है कि एक राक्षस ही पकड़ा गया है ना, ये तो वीरों का काम है, इसमें डरने वाली क्या बात है। वो कहता है क्योंकि ये वो राक्षस बहुत ही ज़्यादा भयानक है, सभी लोग उसे झूयान कह के पुकार रहे थे। झूयान का नाम सुनते ही ये महिला यानी कि जो वेन जियायो होती है वो थोड़ा सा अपना चेहरा बना लेती है, कहती है कि वो कहाँ है, तो वो बताता है कि जेल में। जिसके बाद से हमें दिखाया जाता है अंदर जो झुयान जो होता है वो ये सब कुछ अपने जेल मतलब जेल में बैठे हुए ये सारी चीजें मतलब सारा नज़ारा देख रहा होता है। झुयान जो होता है वो वेन जियायो को देखकर मुस्कुरा रहा होता है। हम देखते हैं कि जो मिस्टर फैंग होते हैं वो बातें कर रहे होते हैं झुओ यीचेंग से और कहते हैं कि ये जो व्यक्ति है झुयान, इसके बारे में कुछ खबर मिली है, हमें पता चला है कि ये तियानयू, तियानयू शहर का है, इसका नाम झाओ यू-, युआन है और ये उनतीस साल का है, उनतीस साल का है। तो वो बोलता है कि लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है, इसका नाम तो झुयान है और ये एक बहुत बड़ा राक्षस है। तो वो मतलब जो मिस्टर फैंग होते हैं वो कहते हैं कि मुझे भी नहीं पता, और एक बात समझ में नहीं आ रही कि जो क्लाउड लाइट तलवार है वो इसके ऊपर असर क्यों नहीं कर रही। झुयान बोलता है कि मुझे पता है कि वो तलवार असर क्यों नहीं कर रही। तो झुओ यीचेंग कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे है हमारी बातें सुनने की। तो झुयान कहता है कि अच्छा तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी बातें सुन रहा हूँ, तुम लोग इतने धीरे धीरे से फुसफुसा रहे हो, ऐसा लगता है कि तुम लोग मेरे कान के पास ही आकर फुसफुसा रहे हो, वैसे मैं तुम्हें बता दूंगा, तुम पास आओ मैं बताता हूँ। तो झुओ यीचेंग अंदर जाने लगता है तो यहाँ पे जो मिस्टर फैंग होते हैं वो रोक लेते हैं। तो झुयान कहता है कि ठीक है मैं तुम्हें बताता हूँ, मुझे पता है कि तुम बिंगी कबीले के वंशज हो और बिंगी कबीले का वंश जो है वो बहुत पुराने समय से राक्षसों को पकड़ने के लिए माहिर रहा है और वो दानवों का शिकार करता है, लेकिन तुम्हारा क्लाउड लाइट तलवार इसलिए काम नहीं कर रहा, लेकिन हाँ ये थोड़ी गुप्त बात है तो मैं चाहता हूँ कि ये मैं तुम्हारे कान में बताऊँ। झुओ यीचेंग जो होता है वो अंदर जाने के लिए मतलब गेट खोलने वाला होता है, तो जो मिस्टर फैंग होते हैं वो रोक देते हैं, कहते हैं कि देखो ये जो जानवर है ना वो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है और ये लोग हमें अपने बातों में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, तो हो सकता है कि ये तुम्हें धोखा दे दे, तो अंदर ना जाओ। तो जो झुओ यीचेंग होता है वो कहता है कि लेकिन हमें इसकी मदद तो करनी चाहिए ना। तो वो यहाँ पे जो झुयान होता है वो कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, क्योंकि तुमने सुना नहीं है क्या कि मनुष्यों के में एक कहावत है कि दोस्त, दुश्मन, दोस्त का दोस्त तो दुश्मन, मतलब दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है, तो उसी तरह तुम मुझे अपना दोस्त बना सकते हो, क्योंकि तुम्हें पता नहीं है राक्षसों को पकड़ने में मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ। झुओ यीचेंग कहता है और कैसे, और वो बताता है कि पुराने समय में कैसे इसके पिता को और बहुत सारे लोगों को आठ साल पहले मार दिया गया था, जब आठ साल पहले ये दानव शिकार ब्यूरो हुआ करता था। झुओ यीचेंग अपनी पुरानी दास्तान सुना रहा होता है कि कैसे उसके पिता के साथ साथ बहुत सारे लोगों को जो दानव शिकार का ब्यूरो से चलाया करते थे उन सभी को मार दिया गया था। तो झुयान कहता है कि मैं इसमें तुम्हारी मदद करूंगा जांच करने में कि आखिर किसने, कौन उनके मौत का कारण है, उसके लिए मुझे किसी व्यक्ति की जरूरत है जो तुम्हारे ब्यूरो से ही हो। तो वो यहाँ पे जो झुओ यीचेंग होता है वो कहता है कि बताओ क-, कौन चाहिए तुम्हें, तो वो बताता है कमांडर फैंग की बेटी वेंग जियायो।
अगले ही सीन में हम देखते हैं कि वेन जियायो जो होती है वो जेल में जाने का प्रयास करती है, लेकिन बाहर जो सैनिक खड़े होते हैं वो उन्हें रोक देते हैं। वेन जियायो कहती है कि लेकिन मैं फैंग की बेटी हूँ, मैं अंदर जा सकती हूँ ना? तो वो लोग कहते हैं कि बिल्कुल नहीं, अभी उन्हें अंदर जाने से मना किया गया है। अंदर में हम देखते हैं कि जो झूयान होता है वो इन लोगों से कह रहा होता है, मतलब चेंग से कह रहा होता है कि अगर तुम्हें मेरी मदद चाहिए तो तुम्हें मेरी बात माननी होगी, मतलब कमांडर फैंग की बेटी वेंग जियायो को मेरे साथ ले दे दो, जो कि मेरे साथ मिलकर इस सारे मामलों की जाँच करेगी और मैं सारी सच्चाई सामने ला दूंगा।
मतलब कि जुओ
ये सब सुनकर झुओ ईचेंग को अच्छा नहीं लगता। वो दरवाजा खोलकर मतलब गेट खोलकर अंदर आता है, कहता है कि मिस्टर झुयान मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। लेकिन झुयान जो होता है वो अचानक से उस दीवार के पीछे से ही गायब हो जाता है। अब ये उसका जो, अ, स-, सिकड़ विकड़ होता है वो देखता रह जाता है और दूसरे ही सीन में झुयान जो होता है वो बाहर आता है उस जेल से। और हम देखते हैं कि जो झुओ ईचेंग होता है वो जेल के अंदर होता है और झू, झुयान जो होता है वो जाता है उस जेल को बंद कर देता है, दरवाजे को बंद कर देता है, कहता है कि अब तुम अंदर रहो, और वो बाहर की ओर जाने लगता है। फैंग आता है तो फैंग को भी घूर के दूसरी तरफ कर देता है। यहाँ पे जितने भी सैनिक होते हैं वो जादू मंत्र करते जाता है। कुछ सैनिक सो रह जाते हैं और दो तीन सैनिक इसके आगे पीछे इसकी खुद की रक्षा करने के लिए निकल जाते हैं। अब ये राजा की तरह यहाँ से निकल रहा होता है और दो तीन सैनिक इसके आगे होते हैं। सामने में ही हम देखते हैं कि जो वेंग जियायो होती है वहाँ पे दो चार सैनिक होते हैं, लेकिन जैसे ही यहाँ पे झू यान पहुंचता है, झू यान जाके जादू करता है और वो सारे सैनिक वहीं पे सो जाते हैं। झू यान जब वेन जियायो के पास पहुंचता है तो हमें यहाँ पे दिखाया जाता है एक फूल लेकर मतलब गुलदस्ता लेकर आया हुआ होता है, कहता है कि मुझे पहचाना वेन जियायो। हम देखते हैं एक फ्लैशबैक का सीन जहाँ पे हम देखते हैं वेन जियायो जो होती है वो समुद्र के किनारे होती है और मालिक मालिक कह के बहुत ज़्यादा रो रही होती है, मतलब इसकी कोई मालिक या ऑफिसर बॉस वॉस रही होगी, उसे देखकर बहुत ज़्यादा रो रही होती है। तभी यहाँ पे एक व्यक्ति आता है जो कि उसे कुछ फूल देता है, उस फूल पे खून लगे होते हैं। तो वेन जियायो पूछती है कि ये फूल पे लगा हुआ खून किसका है, क्या मेरे मालिक का है, क्या उसे तुमने मारा है? ये जो व्यक्ति होता है वो अपने चेहरे पे मास्क पहने होता है। अब ये सारी चीज़ें याद करने के बाद वेन जियायो जो होती है वो बेहोश होने लगती है, तो झुयान उसे रोक लेता है और कहता है कि एक नश्वर महिला, मतलब तुम एक मामूली से इंसान हो और तुम इतनी ज़्यादा शक्तिशाली, इतनी ज़्यादा आगे बढ़ गई हो।
वेन जियायो
कहती है कि माफ़ करना, आप तो बे बेमतलब का ही मेरा तारीफ कर रहे हैं, दरअसल मैं इतनी ज़्यादा आगे भी नहीं बढ़ी हूँ और वैसे अभी मैं थोड़ा कमज़ोर हो गई हूँ इसीलिए गिर गई और आपने मुझे संभाल लिया। झुयान कहता है क्या तुम मुझे पहचानती हो? वो कहते हैं कि हाँ मैं अच्छे से पहचानती हूँ, आप महान दानव झुयान है। तो वो कहता है कि अच्छा मेरा नाम झुयान नहीं बल्कि मेरा नाम झाओ युआन झोउ है। तो वो कहती है, मतलब हमारी हीरोइन वेन जियायो कहती है कि अच्छा मुझे नहीं पता था कि महान दानव के इतने सारे नाम भी हैं, उपनाम भी हैं। तो झुयान कहता है कि वैसे मैं एक महान दानव हूँ, एक खरगोश के भी मामूली से खरगोश के भी तीन बिल होते हैं, तो मैं अलग अलग नाम तो बना ही सकता हूँ। वो कहती है कि हाँ हाँ क्यों नहीं, वैसे देखा जाए तो आप बहुत ज़्यादा महान हैं और बहुत सारे लोग आपकी तारीफें वगैरह किया करते हैं। झुयान कहता है कि देखा जाए तो तुम काफ़ी मीठी मीठी बातें करती हो, वैसे क्या तुम मुझे पहचानती हो? तुमसे मिलने के बाद ऐसा लगा कि मैं तुम्हें अच्छे से जानता हूँ, क्या तुम मुझे जानती हो? तो यहाँ पे जो वेन जियायो होती है वो कहती है कि आपको कौन नहीं जानता महान दानव। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पे श्री जुओ ईचेंग आते हैं और कहते हैं कि उसे छोड़ दो, लेकिन जैसे वो अपना तलवार आगे बढ़ाता है वो देखता है कि झुयान जो होता है वो वेन जियायो के कैद में होता है, मतलब वेन जियायो उसके गले पे तलवार लगाई होती है। यहाँ पे जो झुयो ईचेंग होता है वो कहता है कि क्या बस ये एक मामूली सी तलवार से रुक गया है? तो झुयान कहता है कि देख लो वेन जियायो, तुम मुझे मारना चाहती हो इस मामूली से तलवार से, क्योंकि तुम्हें पता है क्लाउड लाइट तलवार से भी मेरा कुछ नहीं हुआ।
तो यहाँ पे वेन जियायो जो होती है वो उसे घायल कर देती है, गले पे वार कर देती है और कहती है कि अच्छा मुझे पता है कि तुम इससे मर नहीं सकते, लेकिन मैं तुम्हें घाव तो दे ही सकती हूँ। तो जुयान कहता है कि वैसे तुम काफ़ी ज़्यादा शक्तिशाली हो, ये क्या मतलब तुम खेल खेल रही हो? तभी हम देखते हैं कि जुयान कुछ बोलता है उससे पहले वो बेहोश होने लगता है और कहता है कि तुमने इस पर क्या लगाया था? तो वेन जियायो कहती है कि ये एक पाउडर है, एक विशेष प्रकार का पाउडर है जो दानवों को बेहोश करने के लिए किया जाता है। जिसके बाद से हम देखते हैं जुयान वहीं पर बेहोश हो जाता है। तो झुओ चेंग वहाँ पे आता है तो वेन जियायो कहती है कि अब इसे उठाओ और ले जाकर कैद खाने में डाल दो। झुओ चेंग कहता है कि लेकिन कैद खाना इसे रोक नहीं सकता क्योंकि मैंने कैद खाने में इसे कैद किया था, लेकिन ये दरवाजा को मतलब ये दीवार से गायब हो गया, मतलब भाग गया। तो वेन जियायो कहती है कि अच्छा इसे कैद खाना रोक नहीं सकता तो एक काम करो, ये तलवार लो और जैसे ही इसे होश आए इसे, इसे फिर से उसी तलवार से घोप देना। झुयान तुरंत होश में आ जाता है, उठ उठ के बैठ खड़ा हो जाता है और कहता है कि नहीं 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 वेन जियायो ऐसा मत करना, मुझे तलवार से मत मारो, मैं जाता हूँ, मैं जाता हूँ, कैद हो जाता हूँ, मैं कभी वहाँ से नहीं भागूंगा। और वहाँ से उठ के दोबारा से जेल में चला जाता है हंसता मुस्कुराता हुआ। हम देखते हैं कि वेन जियायो और जो झुओ ईचेंग होते हैं ना, ये दोनों तो स्तब्ध हो जाते हैं। आगे की सीन में हमें दिखाया जाता है कि वेन जियायो, वेन जियायो एक कमरे में होती है और वो अपने घाव पे दवाई लगा रही होती है। यहाँ पे एक आदमी आता है और उसे देता है और कहता है कि ये कुछ दस्तावेज है जो राक्षसों के बारे में है। वो कहते हैं तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया और तुम जा सकते हो। वो जो आदमी होता है वो कहता है क्या और आपका घाव? वो कहते हैं चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, मेरा घाव जल्दी ठीक हो जाएगा। सीन कट होता है, हमें दिखाया जाता है कि जेल में किसी जगह पे एक व्यक्ति की मृत्यु हो चुकी है और उसे खींच कर मतलब उसे लिटा कर लेकर जाया जा रहा होता है और बहुत सारा खून उसका वहां पे निकल रहा होता है। हम देखते हैं यहाँ एक व्यक्ति को जो कि मास्क मैन होता है और उसके पास एक दूसरा व्यक्ति होता है और यहाँ पे मास्क मैन जो होता है वो कुछ पेंटिंग बना रहा होता है राक्षसों की आग से लिपटी हुई, और वो आग का जो भी कलर वलर होता है ना वो खून से बना रहा होता है। वो कहता है कि ये रंग ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। जिसके बाद से वो कहता है कि मैंने सुना है कि दानव शिकार ब्यूरो ने झूयान को पकड़ लिया है, कैद कर लिया। वो कहता है कि आपको पता है ना कि वो एक ऐसा दानव है जिसे कभी कैद नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर मान लीजिए वो उन लोगों की तरफ से आ जाता है झूयान तो फिर हमारा क्या होगा। ये जो राक्षस होता है मतलब जो मास्क मैन होता है वो कहता है तुम्हें चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, जो भी होगा सब ठीक होगा, मैं संभाल लूंगा।
हम वेन जियायो को देखते हैं जो कि झूठ बोलने वाले राक्षस के बारे में पढ़ रही होती है और उसे पता चलता है कि उस राक्षसी का कोई भी गलती नहीं थी। उन राक्षसों का नियत ही होता है कि वो अपने शब्द के विपरीत बोलेंगे, यानी वो उल्टा बोलेंगे, कभी भी वो सच नहीं बोलेंगे हमेशा। और हाँ, मरते समय वो हमेशा सच बोलते हैं, मरते समय वो उन दिल की बात बोलते हैं। तो याद करती है वेन जियायो कि कैसे मरते समय उस राक्षसी ने उसे धन्यवाद कहा था, दिल से कहा था, और ये सारी बातें याद करके वो सोचती है कि उस दानवी की कोई भी गलती नहीं थी, उसने जो कुछ भी किया था सिर्फ अच्छे के लिए किया था, और जब भी उसने झूठ बोला सिर्फ अच्छे के लिए बोला था, मेरी ही गलती थी, मेरी ही वजह से उसकी मृत्यु हो गई। ये सारी चीज़ें सोच सोच कर जो वेन जियायो होती है वो बहुत ही ज़्यादा उदास हो रही होती है और कुछ सैड सॉन्ग बज रहा होता है चाइनीज़ में जो हमें नहीं पता। यहाँ पे दूसरी तरफ हम एक व्यक्ति को देखते हैं जो कि सफ़ेद कलर के कपड़े में लेटा होता है और ये कुछ समुद्री इलाकों में मतलब हाँ बर्फीले इलाकों में लेटा होता है और ये भी बहुत ही ज़्यादा उदास होता है। झुयान को देखते हैं वो भी उदास होता है। हम देखते हैं वही व्यक्ति जो पानी में के समुद्र में दिखाया जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं वेन जियायो जो होती है वो समुद्र के किनारे भटक रही होती है। वेन जियायो मतलब यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा उदास होती है, उदासी का सीन दिखाया जाता है। सीन कट होता है और हमें दिखाया जाता है एक पानी की जगह जहाँ पे लाल लाल कपड़ों में बहुत सारे लाश लपेटे गए होते हैं। हाँ तो पानी में बहुत सारे बिखरे हुए लाश दिखाया जाता है। फिर हमें दिखाया जाता है एक लड़की को जो कि सोई होती है और कोई आता है उसके पास और कुछ निमंत्रण पत्र जैसा उसके ऊपर ही रख के चला जाता है। जिसके बाद से इस लड़की की आंख खुलती है अचानक से
जब ये लड़की उठकर देखती है तो सामने इसे कोई राक्षस जैसा दिखाई देता है, इसे जिसे देखकर ये लड़की पहले तो डर जाती है, लेकिन डरने के बाद तुरंत ही अपने पास देखती है एक पत्र, तो वो पत्र होता है विवाह पत्र और उस पर लिखा होता है कि पांचवें दिन के सातवें रात में, मतलब ऐसा ऐसा समय लिखा होता है और लिखा होता है कि जलभूत अपनी दुल्हन का इंतजार करेगा वेलकम करने के लिए। जिसके बाद हम देखते हैं ये महिला जो होती है वो वहाँ से उठकर आगे जाती है और आगे बहुत सारी चीज़ देखते हुए जा रही होती है और कुछ डरावना सा दृश्य देखकर डर जाती है और वहीं बैठकर चिल्लाने लगती है। अब चिल्लाता हुआ यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं वेन जियायो का शायद ये सपना होता है या वो अपने सपने में ये सब कुछ देख रही होती है और वेन जियायो की जैसे ही आँख खुलती है हम देखते हैं वेन जियायो के नाक से खून निकलने लगता है। इसी के साथ ही एपिसोड यहीं पे समाप्त होता है। मिलते हैं, अगर आपको अगला एपिसोड चाहिए तो comment करके बता देना। ओके, टाटा बाय बाय और टेक केयर। और हाँ, लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि अगर लाइक नहीं करोगे तो मैं नेक्स्ट पार्ट बनाऊंगी नहीं। Okay bye.